हेलो फ्रेंड्स, मैं Aniel K Kumar imprint NLP master life coach आज आपके साथ जुड़ा हूं। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। लगातार आपके सवाल आ रहे थे कि आपको meditation करने में इश्यू आ रहा है, आप अपने विचारों को कंट्रोल नहीं कर पा रहे और आप कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं सात बेहतरीन माइंड साइंस की टेक्निक्स कि किस तरह से आप अपने आप को अपने विचारों से अलग करें और किस तरह आप हमेशा एक प्रेजेंट स्टेट में रह सकते हैं। चलेगा तो इसको मॉनिटर करने के लिए आप इसके अंत तक बने रहिएगा। इससे पहले कि आगे बढ़ें, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, meditation की जहां बात आती है तो meditation के पहले पार्ट में आता है कि आप अपने आप को बाहर से Detach करके अपने अंदर से अटैच करें, और अपने अंदर से जब अटैच करने लगते हैं तो उन चीज़ों के लिए आपको thoughtless होना ज़रूरी होता है। जहाँ सब चीज़ों से आप Detach हो जाते हो, आंखें बंद कर लेते हो तो कुछ भी नहीं दिखाई देता है, कानों में भी अगर आप लगा लेते हो तो बाहर से आवाज़ें भी नहीं सुनाई देती, लेकिन एक मन मस्तिष्क ऐसा होता है जो लगातार आपके पास नए thoughts, नई क्रियाएं, नए विचार आपके पास भेजता रहता है। तो दोस्तों, उन विचारों पर कैसे कंट्रोल पाएं? हमारे पास हर दिन 50 से साठ हज़ार thoughts आते हैं। उन thoughts में से ज़्यादातर हमारे पास नेगेटिव होते हैं और उन thoughts को कैसे कंट्रोल करें, आज मैं आपके साथ माइंड साइंस की बेहतरीन टेक्निक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जिससे ना केवल आप अपने thoughts को कंट्रोल कर पाओगे बल्कि हर बिगिनर Ultimate Meditation का आनंद ले पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहली टेक्निक है कि आप अपने आप को अपने थॉट से अलग करें। तो थॉट से अलग करने का प्रोसीजर क्या होगा कि आप अपने आप से एक सवाल पूछें कि क्या ये थॉट आप हैं या आप अलग हैं और थॉट अलग हैं। आपके थॉट हैं वो बात मानने की है, तो क्या थॉट आप हैं? इस सवाल अपने आप से पूछिए और आप पाओगे नहीं, वो थॉट आप नहीं हैं, वो सिर्फ एक थॉट है और आप एक अलग एंटिटी हैं। जब इन चीज़ों को आप महसूस करने लगोगे तो आपको थॉट आते हुए दिखाई देंगे और आप एक एक थॉट को ऑब्जर्व करने लगोगे और इस तरह से आप अपने आप में और थॉट में एक डिस्टेंस बना पाओगे। कि जैसे ही आप उसमें डिस्टेंस बनाते हैं और डिस्टेंस बनाते हुए आपको thoughts कम होते नजर आएंगे और आप thoughtless हो जाओगे। दूसरा तरीका है, यदि आप thoughtless नहीं हो पाते हो और जो आप देखते हो कि एक एक thoughts आपके पास आ रहे हैं तो आप उनको नंबरिंग देना शुरू करें। जी हाँ दोस्तों, सेकंड टेक्निक है नंबरिंग योर thoughts. जब आप अपने thoughts को नंबरिंग देना शुरू करते हैं, one thought, two, third, fourth, fifth, आप उन पर फोकस नहीं कर रहे तो वो धीरे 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 कम होने लगते हैं। यदि आप काउंटिंग भूल जाते हैं तो फिर आप एक से शुरू कर सकते हैं, उसका कोई इशू नहीं है। और आप थोड़ी सी देर कोशिश करेंगे तो आप पाओगे कि आप thoughtless हो चुके हैं और आप अच्छे एक meditation में जा सकते हैं। यदि ये दोनों करने के बावजूद भी आपको thoughts आ रहे हैं तो आप अपने आप से एक सवाल पूछिए कि अगला थॉट क्या होगा, what would be the next thought. जब आप ये सवाल पूछेंगे तो आप पाएंगे कि अगला थॉट आ ही नहीं रहा है आपके पास और इमीडिएटली आप thoughtless हो जाएंगे। और इस सिचुएशन में आप meditation में जाकर के पूरी तरह से आनंद ले सकते हैं meditation का। और बिगिनर मेडिटेटर के लिए एक बेहतरीन टेक्निक है। नेक्स्ट टेक्निक है फोकस ऑन ब्रीदिंग। जी हाँ दोस्तों, ह्यूमन माइंड का नेचर है कि वो अपने ऊपर ज़्यादा इंटरेस्ट रखता है, दूसरों पे कम। और इसीलिए यदि आप अपने सांसों पे ध्यान देने लगोगे तो आप पूरी तरह से thoughtless होते चले जाओगे और कंसंट्रेशन आपका बढ़ता चला जाएगा और आप एक बेहतरीन meditation का एंजॉय ले पाओगे। नेक्स्ट टेक्निक है फील इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रीदिंग। जी हाँ दोस्तों, अमूमन क्या होता है कि हमारा माइंड जो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है उन्हीं पे ही ध्यान देता है, हमारा माइंड उन चीज़ों पे ध्यान नहीं देता जो इंपॉर्टेंट उसको महसूस नहीं होती। तो आज अभी आप meditation कर रहे हो, यदि आपका माइंड इस meditation की वैल्यू समझेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि वो आप meditation में जाने पे हेल्प करेगा। और जब तक आपने उस meditation का मजा नहीं चखा है तब तक वो अपने thoughts में आपको इन्वॉल्व रखेगा। अब आप उसको एक ब्रीदिंग का इंपॉर्टेंस बताएंगे तो वो आपके ब्रीदिंग पे ध्यान देने पे फोकस करेगा। अब कैसे बताएंगे ब्रीदिंग का इंपॉर्टेंस? आप एक लंबी गहरी सांस लें और थोड़ी देर उसको अंदर रखने के बाद उस पूरी सांस को निकाल दें और उस पूरी सांस को निकालने के बाद अपने सांस को थोड़ी देर रोक लें और बॉडी के अंदर कोई भी ऑक्सीजन ना जाने दें, क्योंकि ऑक्सीजन एक एनर्जी है जो आपको हर क्षण आपको एक एनर्जी देती रहती है, आपकी हर सेल्स तक वो एनर्जी पहुंचती रहती है। और वो कुछ क्षण के लिए भी जब आपका सांस रुकता है तो आपकी बॉडी ऑक्सीजन की डिमांड करेगी और आपके माइंड को बताएगी कि बिना ऑक्सीजन के मैं नहीं रह सकती। और जब आपके माइंड को इंपॉर्टेंस याद आएगी कि आपके लिए thoughts से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, ब्रीदिंग। जब आपके शरीर को आतुरता बढ़ जाती है तब आप एक सांस लीजिए और आप देखोगे उस सांस की एक एक कण तक की गहराई तक आपका ध्यान वहां तक जा रहा है। और जैसे जैसे वो बाहर आता है दोबारा वापस जाएगा तो आप, आपका ध्यान पूरी तरह से आपके सांस के साथ अटैच हो जाएगा और आप बेहतरीन meditation में जा पाएंगे और गारंटीड आपके पास कोई भी विचार नहीं होगा। और इस तरह आप अपने आप को meditation के मूड में ले जा सकते हैं। बिगिनर्स के लिए ये बहुत ही बेहतरीन और इफेक्टिव टेक्निक है। नेक्स्ट टेक्निक है क्रिएट एन हमिंग vibration. आप जब बैठे होते हैं तो अपनी कमर को सीधी करके बैठिए और उस पोजीशन में आप कोई भी साउंड अपने अंदर क्रिएट कीजिए, कोई भी हमिंग साउंड अपने अंदर क्रिएट कीजिए जो मुंह और नाक से आप बोल रहे होंगे, और उस साउंड को आप अपनी बॉडी में ऑब्जर्व कीजिए कि वो वाइब्रेशन आपकी बॉडी में कहाँ कहाँ तक की सेल्स तक पहुंच रही है। जब उस वाइब्रेशन को आप ऑब्जर्व करने लगोगे और देखोगे आपकी बॉडी में कहाँ कहाँ तक जा रही है, तो आप पाओगे कि आप पूरी तरह से अपनी बॉडी के साथ एसोसिएट हो गए हो, आप पूरी तरह अपनी बॉडी के साथ इन्वॉल्व हो गए हो, आपके पास और कोई thoughts नहीं होगा और आप बेहतरीन meditation कर पाएंगे। And the seventh most important technique है जो आपको मेडिटेट करने में गारंटीड हेल्प करेगी, और वो है कि आप अपने शरीर को ऑब्जर्व करना शुरू करें। आप अपने शरीर को देखें, अपने सभी ऑर्गन से आप किस तरह की फीलिंग ले रहे हैं। अगर आप अपने आप को, आपकी स्किन को देखते हैं तो आपकी स्किन पे टच होने वाली उस हवा को महसूस करें, कहाँ कहाँ पर वो हवा टच हो रही है और किस किस रुए को हिला रही है और वहाँ पर आपको कैसा महसूस हो रहा है। और इसी तरह आप ऑब्जर्व करते आए कि आपकी बॉडी में टेम्परेचर कैसा महसूस हो रहा है, उस टेम्परेचर को फील करें। आपकी बॉडी के अंदर हो रहे ब्लड सर्कुलेशन यानी फ्लो ऑफ ब्लड को ऑब्जर्व करें और फील करें कि किस तरह हर सेल्स तक आपके पास ब्लड पहुंच रहा है। और ऑब्जर्व करें वो अल्टीमेट एनर्जी जो हर क्षण आप बाहर से ले रहे हैं, यानी ऑक्सीजन, कि ऑक्सीजन किस तरह से आप बाहर से ले रहे हैं और किस तरह वो ट्रेवल करती हुई हर सेल्स तक पहुंच रही है। और जब इन चीज़ों पे आप ऑब्जर्व करोगे तो आप गारंटीड अपने आप के साथ पूरी तरह से इन्वॉल्व होंगे और ये इन्वॉल्व होना ही meditation की पहली स्टेज है। दोस्तों, आज हमने आपके साथ शेयर करी बेहतरीन सात टिप्स जिससे कि आप अपने meditation को बेहतर बना पाएं। आप इन टेक्निक्स को अपने जीवन में इस्तेमाल करके अपने आप एक बेहतरीन meditation का पूरा आनंद ले सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनकी आप केयर करते हैं, जिनको आप हेल्प करना चाहते हैं, ताकि वो भी अपने जीवन में meditation करके अपने अंदर के स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन को बाहर निकाल पाएँ और अपने जीवन में ऊर्जामान रह सकें। और आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और कौन सी टेक्निक आपके लिए ज़्यादा इफेक्टिव है वो भी मुझे ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगले वीडियो में मैं आपके लिए जल्दी ही एक गाइडेड meditation लेके आऊँगा 10 से 15 मिनट का, जिसमें हर बिगिनर को एक बेहतरीन meditation करने का फ़ायदा मिलेगा। और आप सभी का धन्यवाद यहाँ तक इस वीडियो को वॉच करने के लिए। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा और लेटेस्ट वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन को भी जरूर दबाइएगा। मिलते हैं जल्दी ही अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे।